Hello dear student, Nirbhay Gunoon YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। डियर स्टूडेंट, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं U P R V U N L J E का mechanical previous year question 2016 का ये previous year question है। तो ये वीडियो जो है चौथा वीडियो होगा शायद, तो ऑलरेडी दो तीन वीडियो अपलोड हो चुका है। अगर सीरियल वाइज से वीडियो नहीं देखें तो उस वीडियो को भी जाके देख सकते हैं। और पंद्रह तक हम लोग कर चुके थे डिस्कशन, आज करेंगे सोलह से स्टार्ट। तो चलिए सोलह से स्टार्ट करते हैं। तो जो भी स्टूडेंट नए हैं चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। और अगर आप ISRO S D S C का प्रीवियस ईयर जो डिस्कस करना चाहते हैं, एक एक क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन चाहते हैं, तो आप प्लेलिस्ट एक बार चेक कर लीजिएगा। प्लेलिस्ट में आपको इसरो एस डी एस सी का previous year question करके मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं वीडियो को। और एक एक क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा, उसका पीडीएफ भी फ्री में मिल जाएगा, तो उसको जाके देख सकते हैं। तो आइए आज सोलह नंबर क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। और यहाँ पे आपको जो है क्वेश्चन के साथ साथ डिटेल एक्सप्लेनेशन तो करते ही हैं, प्लस आपको फिगर भी दिखाएंगे जो प्रैक्टिकल फिगर है। यहाँ पे देखिएगा सोलह नंबर क्वेश्चन कर है for the state of stress. अगर क्वेश्चन नहीं दिखता है तो आप क्वालिटी हाई करके देखिए तो सही दिखेगा। For the state of stress of pure shear tau, the shear strain energy stored per unit volume in the elastic homogeneous isotropic materials having elastic constant E and V will be इतना। ठीक है, तो आपसे पूछा है क्या चीज़, स्ट्रेन एनर्जी निकालने के लिए, strain energy per unit volume, strain energy per unit volume यानी ये निकालना है। स्ट्रेन एनर्जी को यू से लिखते हैं और ये पर यूनिट वॉल्यूम बराबर क्या होगा ये आपसे पूछा है। ठीक है, इसके लिए आपको एक फार्मूला याद रहना चाहिए, जो कि वो फार्मूला क्या होता है स्ट्रेन एनर्जी का, आप लोग इस तरह से जानते होंगे। अगर कोई शाफ्ट है तो उस पर जैसे कि इस तरह से अगर कोई शाफ्ट वगैरह है तो यहाँ पे क्या लग रहा है, पूरा टोरिजन लग रहा है, पूरा टॉर्क लग रहा है। तो इसमें जो ये यहाँ पे स्ट्रेन एनर्जी जो स्टोर होगा इस तरह से, ये टी हो गया, ये थीटा हो गया, और यहाँ से इस तरह से ट्रायंगल बनता है। तो ये मेरा जो एरिया निकलेगा यही स्ट्रेन एनर्जी एनर्जी बताएगा। ठीक है, तो स्ट्रेन एनर्जी क्या हो जाएगा, वन बटे टू लोड इंटू डिफॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे लोड के रूप में कौन है, टी आई इंटू थीटा। ठीक है, टी इंटू थीटा, तो यही होता है आपका strain energy. Strain energy U बराबर हो गया वन बटे two T into theta. T क्या है, टॉर्क है, और थीटा जो है ट्विस्टिंग एंगल ऑफ ट्विस्ट। ठीक है, तो इसको यहाँ पे थीटा का मान रखिएगा, तो यहाँ से और आगे प्रोसेस करने के बाद यहाँ से आपके पास निकल जाएगा टॉ के स्क्वायर बटे टाउ का स्क्वायर नीचे टू जी, ठीक है, into volume of shaft, into volume of shaft, ठीक है। तो ये फार्मूला आपको याद रहना चाहिए, ये फार्मूला मेन फार्मूला है। फिर से एक बार लिख देता हूँ, यहाँ से यू बराबर हो जाएगा वन बटे टू जी, ठीक है, और टाउ के स्क्वायर ऊपर में इंटू वॉल्यूम ऑफ शाफ्ट, इसको याद रखिएगा। तो यहाँ से ये होता है स्ट्रेन एनर्जी का फार्मूला, ठीक है। लेकिन आपके को जो से यहाँ पे ऑप्शन में जो दिया हुआ है ये यहाँ पे इस तरह से नहीं दिया हुआ है, तो ऑप्शन आपको चेंज करना पड़ेगा इसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे क्या होता है, आप एक और फार्मूला जानते होंगे, ई बराबर होता है two G into one plus mu, ठीक है। जी और इलास्टिसिटी में मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी और यहाँ पे मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी में रिलेशन होता है ई बराबर two G into one plus mu. तो यहाँ से जी का मान निकाल लीजिए, जी बराबर कैसे निकलेगा, ई बटे हो जाएगा कितना, two into one plus mu, ठीक है। टू बट जी बराबर क्या हो जाएगा, ई बटे two into one plus mu. आप इसका वैल्यू जो है यहाँ पे रख दीजिए जी का मान, ठीक है। यहाँ पे रखिएगा तो आपके पास आ जाएगा यू बराबर वन बटे टू इंटू ई बटे two into one plus mu, ठीक है, और इंटू ऊपर में तो टॉ के स्क्वायर है और इंटू वॉल्यूम ऑफ शाफ्ट है, ठीक है। तो यहाँ से टू से टू खत्म हो जाएगा, वन प्लस म्यू जो है ऊपर चल जाएगा, ऊपर जाने के बाद यहाँ से ये आएगा कितना, tau square into one plus mu, ठीक है, आई बट्टे कितना हो जाएगा नीचे ई, और इधर वॉल्यूम ऑफ शाफ्ट था तो इधर नीचे लेके चलाइए, क्योंकि आपसे पूछा है strain energy per unit volume, तो यहाँ से पर यूनिट वॉल्यूम से भाग दे देंगे, तो यही आपके पास फार्मूला बन गया, tau square into one plus mu बटे ई। तो यहाँ से ऑप्शन कौन हो जाएगा, ए नंबर ऑप्शन। उसके बाद सत्रह नंबर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। सत्रह नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है the direction of driven pulley and direction of driving pulley in case of open belt drive and cross belt drive respectively, ठीक है। तो यहाँ पे बोल रहा है कि ड्रिवन पुली और ड्राइविंग पुली का ओपन बेल्ट ड्राइव और क्रॉस बेल्ट ड्राइव में डायरेक्शन क्या होगा। तो ओपन बेल्ट ड्राइव में जानते होंगे क्या होता है, सेम होगा, और क्रॉस बेल्ट ड्राइव में अपोजिट होगा। यहाँ पे देखिए इस तरह से ड्रिवन और ड्राइवर रहता है, तो यहाँ पे ओपन बेल्ट ड्राइव इस तरह से हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया ओपन बेल्ट ड्राइव। और क्रॉस बेल्ट ड्राइव में इसका जस्ट इस तरह से हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से इधर और ये इधर हो जाएगा, तो इसको कहेंगे क्रॉस बेल्ट ड्राइव। इसका फिगर भी देख लीजिए।
जैसे कि यहाँ पे फिगर में देख सकते हैं ओपन बेल्ट ड्राइव है, ये क्रॉस बेल्ट ड्राइव है, ठीक है। ओपन बेल्ट ड्राइव में इस तरह से हो गया ड्रिवन पुली ड्राइवर, और यहाँ पे स्लैक साइड हो गया, ये टाइट साइड, ठीक है। और यहाँ पे इसी तरह से स्लैक साइड है और टाइट साइड, यहाँ पे देख सकते हैं क्रॉस बेल्ट ड्राइव है, ठीक है, और ये ओपन बेल्ट ड्राइव है। तो यहाँ पे देखेंगे डायरेक्शन जो दोनों मूव कर रहा है, इसका डायरेक्शन देखेंगे तो ये है क्लॉकवाइज में, ये भी है क्लॉकवाइज में, और क्रॉस बेल्ट ड्राइव में देखेंगे तो ये क्लॉकवाइज में है और लेकिन ये एंटी क्लॉकवाइज में है, ठीक है। तो यहाँ पे वही आपसे क्वेश्चन पूछ रहा था, तो ओपन बेल्ट ड्राइव में क्या हो जाएगा, सेम डायरेक्शन, और क्रॉस बेल्ट ड्राइव में अपोजिट डायरेक्शन, ठीक है। तो यहाँ तक समझ गए हैं कि इसका ओपन बेल्ट ड्राइव का सेम हो जाएगा, क्रॉस बेल्ट ड्राइव का अपोजिट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। उसके बाद अठारह नंबर क्वेश्चन में लिखा हुआ है, in which of the following welding technique heat is generated by high velocity narrow beam of electron, ठीक है। तो narrow beam of electron, electron beam welding जानते होंगे, तो इसी का बात कर रहे हैं। तो यहाँ से ऑप्शन हो जाएगा आपका क्या चीज़, इलेक्ट्रॉन बीम वेल्डिंग। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ भी है, heat generated by high velocity narrow beam of electron. Beam of electron में जा, यहाँ पहले फिगर देख लीजिए इसका, वहीं पे समझाएंगे आपके। यहाँ देखेंगे तो थोड़ा सा थ्योरी लिखा हुआ है, electron beam welding is a fusion welding process, ठीक है, in which beam is high velocity electron, high velocity electron is applied, applied to two material to be joined and the workpiece melt and flow together in the kinetic as the kinetic energy of the electrons is transferred into heat upon impact, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि यहाँ से चलिए फिगर देख लीजिए पहले, ठीक है। यहाँ पे जैसे देख रहे हैं यहाँ पे ये कैथोड हो गया और ये एनोड होता है, ठीक है। और यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन बीम है जो कि आ रहा है इस तरह से। यहाँ पे एक फोकसिंग कॉइल लगा रहता है जो कि एक जगह इसको फोकस करता है यहाँ पे, और यहाँ पे डिफ्लेक्शन कॉइल लगा रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, इससे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आ रहे हैं और यहाँ से टकराने के बाद जो है इसका जो भी काइनेटिक एनर्जी है वो कन्वर्ट किस में हो जाता है, हीट एनर्जी में, ठीक है। हीट एनर्जी में कन्वर्ट होने से दो मेटल जो आप ज्वाइन करना चाहते हैं वो पूरा फ्यूज कर जाता है। फ्यूज करने के बाद यहाँ पे दोनों वेल्डिंग हो जाएगा, दोनों मेटल जुट जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे यही प्रोसेस हो रहा है, ठीक है। तो बहुत ईजी है, सिंपल है, ज़्यादा कुछ है नहीं। बस यहाँ पे कैथोड और एनोड, यहाँ पे ये हो गया एनोड और ये कैथोड हो गया, और यहाँ पे फोकसिंग लेंस लगा देते हैं, उसके बाद डिफ्लेक्शन लेंस, और यहाँ पे ये जो बीम आ रहा है इस तरह से यहाँ पे एक जगह इसको करता है, ठीक है। यहाँ पे वर्क पीस देख सकते हैं ये है, तो इसका जो काइनेटिक एनर्जी होगा वो हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा, जिससे क्या होगा मेटल फ्यूज करेगा और जाके वेल्डिंग हो जाएगा।
तो इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा, A number option electron beam welding, ठीक है। आप लोग सेमेस्टर में भी पढ़े होंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे प्रोडक्शन से question, the tool signature in American system is, यहाँ पे दिया हुआ है आठ दस छः छः बारह दो तीन तीस जीरो। साइड रेक एंगल आपसे पूछा है कि साइड रेक एंगल क्या होगा। तो इसका देखिए नोमेनक्लेचर होता है, इसको भी आपको याद रखना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए अल्फ़ा बी, ठीक है, हम जैसे बता रहे हैं उसी तरह से याद रखिएगा, alpha B alpha S theta E theta S, और उसके बाद हो जाएगा सी ई, ठीक है, उसके बाद सी एस, उसके बाद आर, ठीक है। तो यहाँ पे आर क्या है, तो आर है नोज रेडियस, आर क्या है, नोज रेडियस, ठीक है। इसका मान कितना होता है, zero point eight M M. इसका भी मान कभी कभी पूछ देता है एग्जाम में, तो याद रखिएगा zero point eight M M होता है, ठीक है, नोज रेडियस। अल्फ़ा बी क्या है, तो आप लोग चाहें तो लिख भी सकते हैं नोट करके। ये अल्फ़ा बी है back rake angle, back rake angle. Alpha S क्या है, साइड रेक एंगल, ठीक है, side rake angle. Theta E क्या है, तो ये end relief angle, end relief angle, ठीक है। और थीटा एस जो है side relief angle, theta S का मतलब क्या हो गया, side relief angle. C C का मतलब हो गया end cutting edge angle, end cutting edge angle. और सी एस का मतलब हो गया साइड कटिंग एज एंगल, ठीक है। तो आपसे यहाँ पे क्या पूछा है, साइड रेक एंगल पूछा है। तो इसमें देख लीजिए साइड रेक एंगल कौन होगा, दूसरा नंबर पे, यानी अल्फा एस क्या होता है, साइड रेक एंगल, यानी आपका दस आंसर हो जाएगा, दस डिग्री, ठीक है। तो ये आपको पैटर्न याद रहेगा, तो यहाँ से इजीली इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, ठीक है। स्क्रीनशॉट चाहें तो ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ से ऑप्शन हो जाएगा आपका तीसरा दस डिग्री। उसके बाद Reynold number is the ratio of, Reynolds number is the ratio of, Reynold number किसका रेशियो होता है, inertia force to viscous force का रेशियो होता है, ठीक है। रेनॉल्ड्स नंबर जानते होंगे सब लोग, इनर्शिया फोर्स बट्टे क्या होता है, viscous force, sorry viscous force, ठीक है। इनर्शिया फोर्स जानते होंगे कितना होता है, rho into L square into V square बट्टे म्यू इंटू we हो जाएगा इंटू एल, ठीक है। एस से एल काट सकते हैं, एक भी से एक भी कट जाएगा, तो यहाँ से ऊपर में हो जाएगा रो वी एल बट्टे क्या उतना हो जाएगा म्यू, ठीक है। तो यही रेनॉल्ड्स नंबर होता है, rho V L, rho V L बट्टे म्यू। तो यहाँ से समझ गए Reynolds number rho V L बटे म्यू। तो इस फार्मूला को भी याद रखिएगा, बहुत बार न्यूमेरिकल यहाँ से पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे inertia force to viscous force हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। उसके बाद नेक्स्ट इक्कीस नंबर है, तो इक्कीस नंबर हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, आज यहीं तक रहने देते हैं। पाँच पाँच क्वेश्चन लेके चल रहे हैं, लेकिन बहुत अच्छे से एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं, ठीक है, ताकि आपको फिगर भी दिखा के कर रहे हैं, ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। और फिगर जब एक बार दिमाग में बैठ जाएगा तो आपको एग्जाम में आते साथ ही क्वेश्चन आप आराम से कर पाएंगे, ठीक है, और जल्दी भूलेंगे नहीं, तो इसको याद रखिएगा।
और चैनल कैसा लगा, वीडियो कैसा लगा, ज़रूर एक बार लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए स्टूडेंट हैं, चैनल सब्सक्राइब करके रखिए इसी तरह का अपडेट पाने के लिए। और ISRO S H F C का जो है उसका एडमिट कार्ड आ चुका है, तो आप लोग भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और उसका तैयारी करना चाहते हैं तो प्रीवियस ईयर यहाँ पे आपको डेली वीडियो मिलेगा। Take care, bye bye.